BHDS 183 अनुवाद सिद्धांत और प्रविधि में, इसमें जो आपका रहेगा चैप्टर नंबर 8 रहेगा। चैप्टर नंबर 8 क्या है? पारिभाषिक शब्दावली, अवधारणा और अनुवाद। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, कई बार पूछा भी जाता है कि पारिभाषिक शब्दावली क्या होती है इसके बारे में। इसमें जो आपका रहेगा 8.2 पारिभाषिक शब्दावली अर्थ और स्वरूप, और इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा पारिभाषिक शब्दावली के प्रकार। नेक्स्ट जो रहेगा सामान्य शब्द और पारिभाषिक शब्द में क्या होते हैं, यानी सामान्य शब्द और पारिभाषिक शब्द क्या होता है। नेक्स्ट जो रहेगा आपका 8.6 रहेगा पारिभाषिक शब्दावली की विकास प्रक्रिया। क्या रहेगा? पारिभाषिक शब्दावली की विकास प्रक्रिया। नेक्स्ट जो रहेगा पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण निर, वर्ण निर्माण परंपरा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यानी जो पारिभाषिक शब्दावली है या सामान्य शब्द पारिभाषिक शब्द क्या होते हैं, और पारिभाषिक शब्दावली की विकास प्रक्रिया और पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण की परंपरा क्या, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इसमें आप कर, ओपन कर लीजिए पारिभाषिक शब्दावली का। सबसे पहले रहेगा पारिभाषिक शब्दावली के विभिन्न प्रकार, इसको ओपन कर लीजिए। देखिए यहाँ पर देखिए पारिभाषिक शब्दावली के विभिन्न प्रकार कोई प्रकारों की विवेचना कीजिए। भारतीय संस्कृति में शब्द को ब्रह्म कहा गया है, यानी जो भारतीय संस्कृति है उसमें शब्दों को क्या बोला गया है? ब्रह्म कहा गया है। शब्द को भाषा की स्वतंत्र, सार्थक और अत्यधिक महत्वपूर्ण इकाई माना जाता है। हिंदी भाषा की शब्दावली विभिन्न शब्दों के स्रोतों के माध्यम से समृद्ध हुई है। इसमें संस्कृति से सीधे आए, यानी इसमें संस्कृत से सीधे आए तत्सम हिंदी में नया उच्चारण व वर्तनी में संस्कृत के तद्भव शब्द के रूप में हैं। हिंदी की बोलियों में देशज और विदेशज शब्द की पर्याप्त विदेशी शब्द होते हैं। प्रयोग के आधार पर विभिन्न विद्वानों ने शब्दों के भिन्न भिन्न वर्गों में विभाजित किया है। परिभा पारिभाषिक शब्दावली के क्षेत्र में गंभीर विचार विमर्श करने वाले प्रथम हिंदी चिंतक राजेंद्र लाल मिश्रा ने 1977 में उन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी और उसे अपनी अपनी पुस्तक में पारिभाषिक शब्दों को जिन छह वर्गों में विभाजित किया है वह कौन कौन से थे? सामान्य शब्द क्या होते हैं? सामान्य शब्द जो कभी-कभी पारिभाषिक शब्दावली में प्रयोग होते हैं, जैसे सिर, पेड़, लोहा, ज्वार। सेकंड है वह शब्द जो सामान्य शब्द के रूप में प्रयुक्त होते हैं तथा पारिभाषिक शब्द के रूप में भी, किंतु मुख्यतः मानवीय क्षेत्र में अधिपरिभाषिक कहे जाते हैं, जैसे मांसपेशी है, पंखुड़ी है, रबड़ है आदि। तीसरा होते यो, योग गुण शब्द क्या होते हैं? तीसरे कौन से होते हैं? योग गुण शब्द। निर्माण के समय में ये शब्द वस्तुओं के विशिष्ट गुण में घातक होते हैं, किंतु अब इसका पुराना व्युत्पन्न अर्थ लुप्त हो चुका है और अब ये मात्र में रह गए हैं, जैसे कुनैन, ऑक्सीजन। वनस्पति विज्ञान तथा प्राणी विज्ञान में प्रयुक्त द्वैपन नामे जो मूलतः व्युत्पत्ति की दृष्टि से सार्थक होते हैं, किंतु अब इन दोनों शब्दों का केवल वंश और जाति को प्रकट करते हैं। ये तकनीकी शब्द जो अब व्युत्पत्तिजनक होते हैं, जैसे क्राइस्टोजेनिस, जर्मेनियम, यानी आज जो शब्द होते हैं यानी जो हम साइंस में यूज करते हैं। समस्त पदीपन शब्द, इनमें एक से अधिक शब्दों को उद्दीपित किया जाता है, जैसे सल्फूरियस अम्ल। इस वर्ग के शब्द में शरीर रचना विज्ञान या रसायन विज्ञान के होते हैं। कुछ समस्याएँ डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने बताया है। वहीं डॉक्टर विनोद गोदरे ने अपनी कृति प्रयोजन मूलक हिंदी में पारिभाषिक शब्दों के वर्गीकरण के निश्चित आधारों के अभाव में रेखांकित किया है और माना है कि वर्गीकरण के आधारों पर वर्गीकरण के भेदों में प्रभेदों में अधिक विस्तार और उलझनों से बचने के लिए पारिभाषिक शब्दावली को दो भागों में विभाजित किया। पहला क्या है? पूर्ण पारिभाषिक शब्दावली, जो विभिन्न अनुसंधानों में ज्ञान विज्ञान शाखाओं और प्रयुक्त शब्दावली की स्थूलवाचक शब्दावली है। सेकंड, अर्ध पारिभाषिक शब्दावली, जिसमें सामान्य शब्द संदर्भ विशेष में पारिभाषिक शब्द बन जाते हैं। चूंकि सामान्य ए परिभा ये ये चूंकि सामान्यता ये पारिभाषिक शब्द नहीं होते हैं, किंतु कभी-कभी इनके संदर्भों में आवश्यकता पड़ जाती है। अब देखेंगे अर्ध पारिभाषिक शब्द क्या होते हैं। अगला क्या करेगा? अर्ध पारिभाषिक शब्द। देखिए, अर्ध पारिभाषिक शब्द सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों के बीच की स्थिति में आने वाले शब्द होते हैं। इनका सामान्य जीवन में व्यवहार में ना तो इस्तेमाल होता है, ना ही विशिष्ट क्षेत्रों में इनके संदर्भ में इस्तेमाल किया जाता है। इन शब्दों की यह विशेषता होती है, इनका पारिभाषिक अर्थ, व्याख्या, लोक प्रयोग, अर्थ विस्तार, अर्थदेश या अर्थ संकोचन के लिए सिद्ध होता है। लोक व्यवहार में, शास्त्र विज्ञान में, विशेषज्ञ में होते हैं, जैसे अवेश, भिन्न, दवा, संधि, रस, पुष्प, आदेश, रेखा, हस्ताक्षर, कार्य, दंड, सुजान, वृक्ष, वेदना। ये जो शब्द होते हैं अर्ध पारिभाषिक शब्द होते हैं। क्या होते हैं? जिन जिन शब्दों का भी मैंने नाम लिया, ये कौन से शब्द होते हैं भाई? अर्ध पारिभाषिक शब्द होते हैं। और आप, आपका जो अगला रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, क्या रहेगा? सामान्य शब्द एवं पारिभाषिक शब्द क्या होते हैं, क्या रहेगा? Eight point, eight point four में देखिए, ठीक है, एट पॉइंट फोर क्या है, क्वेश्चन क्या आता है, ध्यान सुनिएगा। सामान्य शब्द एवं पारिभाषिक शब्दों में समानता व असमानता का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट हो सकता है अर्थ रचना के स्तर पर शब्दों में पारिभाषिक शब्दों में अंतर बताइए। देखो, एक या एक से अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक इकाई शब्द कहलाती है। क्या होती है? एक या एक से अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र इकाई हम शब्द कहते हैं। कभी-कभी एक ही शब्द अलग-अलग संदर्भों में परिभा-, पारिभाषिक रूप से ग्रहण करते हैं, जैसे सामान्य भी। जैसे यदि बोलचाल में कहें तो मुझे आपकी बात पर आपत्ति है तो यहाँ पर आपत्ति शब्द सामान्य प्रतीत होता, किंतु जब इसी शब्द को विधि यानी ला में संदर्भित व्यवहार में लाते हैं तो प्रतिवादी की आपत्ति में वहाँ आपत्ति को एक पारिभाषिक शब्द है। इसी प्रकार यदि शब्द की विशिष्ट अर्थ में प्रयोग किया जाए तो वह पारिभाषिक होता है और अथवा सामान्य। वैसे सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों के बीच में समानता और असमानता को शब्दों की रचना और अर्थों का आयाम देख करके किया जाए, यानी सामान्य कह सकते हैं कि आ, कह सकते हो जो आपका जो यह है कि सामान्य शब्द और पारिभाषिक शब्द क्या होते हैं, या रचना शब्दों की रचना के आधार पर और अर्थ के आयाम के आधार पर बताया जा सकता है या इनको देखा जा सकता है। पहला क्या होगा, सृजनात्मक स्तर पर समानता, यानी कह सकते हैं कि जो सृजनात्मक स्तर होता है उनके स्तर पर क्या समानता होती है। शब्द की रचना के स्तर पर देखें तो यहाँ आयाम शब्द निर्माण की विधा से संबंधित हैं, शब्द रचना से संबंधित हैं। शब्द निर्माण भाषिक नियमों के अनुसार होता है और व्याकरण पर आधारित होते हैं। क्या होते हैं? व्याकरण पर आधारित होते हैं। यह व्याकरण सामान्य तौर पर पारिभाषिक शब्दों के लिए समान होता है। धातु, उपसर्ग, प्रत्यय के मेल और संधि, समास आदि के शब्दों से रचना की जाती है। सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों का निर्माण इन तीन उपदानों से होता है। धातु के साथ उपसर्ग, प्रत्यय अथवा शब्द जोड़कर शब्दों की उत्पत्ति की जाती है। उपसर्ग प्रत्यय के अतिरिक्त समास में भी शब्द रचना का तरीका है। इसके माध्यम से शब्द निर्माण की प्रक्रिया में संधि की सहायता ली जाती है। भाषा में इसके विशिष्ट नियम हैं जिनमें शब्दों की रचना बनती है। विश्वास, अविश्वास, विश्वसनीय, विश्वसनीयता, सुंदर, असुंदर, सुंदरता, कुशलता, इस प्रकार के शब्दों में हम कह सकते हैं देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो आपका रहेगा, अर्थ रचना के आधार पर असामान्यता क्या है, यानी कह सकते हैं कि अर्थ रचना जो होती है उसके आधार पर किस प्रकार की हमें असामान्यता दिखाई देती है। देखिएगा, सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों के माध्यम से मूल अंतर यानी अर्थ रचना के स्तर पर होता है। भाषा में शब्द अभिलक्षण, लक्षणा एवं व्यंजन। बोलिए, हेलो
सर आप BPCS 183 की क्लास लोगे आप नहीं?
हेलो। देखो इसमें क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। परिभा जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं, अर्थ रचना के आधार पर अगर देखोगे, पारिभाषिक शब्द किसी व्यापार, प्रक्रिया, विशिष्ट अवधारणा के अर्थों में व्यक्त करने वाले भी हो सकते हैं। जैसे गणित में दशमलव, बिंदु, समीकरण आदि, या फिर भाषिक में ध्वनि, स्वप्न, स्वप्निम रूप आदि शब्दों को देखा जा सकता है। इसी तरह दर्शन शास्त्र में आध्यात्मिक संदर्भों में माया, जगत, आत्मबोध, मोक्ष आदि का उल्लेख किया जाता है। यही स्थिति ठोस धातुओं में भी होती है, जैसे रसायन विज्ञान में कैल्शियम, नाइट्रोजन, सोडियम आदि की, यानी कह सकते हैं कि जो अर्थ रचना के आधार पर हमें शब्दों में क्या देखनी है, असामान्यता देख। पारिभाषिक शब्दावली के विभिन्न लक्षण बताइए, यानी जो पारिभाषिक शब्दावली होती है, अगला जो हमारा रहेगा क्या रहेगा, ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट जो रहेगा यहाँ पर देखिए, पारिभाषिक शब्दावली की अभिलक्षणा, क्या रहेगा? पारिभाषिक शब्दावली के विशिष्ट लक्षण क्या हैं? तो ध्यान दीजिए इसमें क्या होता है, सबसे पहले पारिभाषिक शब्दावली के विभिन्न लक्षण हैं। पहले क्या होता है? परिभाषिता, उस इसका परिभाषित होना ही पारिभाषिक शब्दों की प्रमुख विशेषता और अभिलक्षणा है। कहने से तात्पर्य है कि पारिभाषिक शब्द परिभाषित होते हैं, इन्हें परिभाषा दिए बिना समझा नहीं जा सकता है। पारिभाषिक शब्दों को उनकी अवधारणा और उनके अनुरूप पारिभाषिक अर्थ देते हुए अवधारणा की व्याख्या करते हुए समझा जाता है। ताप, गुणांक, ओम, वाट, सॉफ्टवेयर, घनत्व, गुणसूत्र आदि पारिभाषिक शब्द हैं। ऐसे उदाहरण हैं जो परि यानी पारिभाषिक शब्द होते हैं कि जैसे शब्द लिखा रहेगा ना तो उसका मतलब भी लिखा रहेगा भाई, तभी तो पता चलेगा इसका मतलब क्या है। असामान्यता होते हैं। दूसरा क्या होती है? असामान्यता। देखिए असामान्यता पारिभाषिक शब्दावली की विशिष्ट अभिलक्षणा है। सामान्य का अर्थ पारिभाषिक शब्दों से भाव, विचार और परिकल्पना आमतौर पर व्यवहार में प्रयुक्त नहीं होते हैं, इसीलिए पारिभाषिक शब्द दैनिक जीवन से काफ़ी दूर होते हैं। इनका दैनिक जीवन में भाषा में पारिभाषिक शब्दों में असामान्य होते हैं। उदाहरण के लिए इंडा, पिंगल, अंग, अंग भंग, दंड, अधिसूचना, इस प्रकार जो पारिभाषिक शब्द होते हैं या डेली यूज में यूज नहीं करते हैं। जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं उनको हम डेली बेसिस में यूज नहीं करते हैं। अगला जो रहेगा अति प्रिय स्थापना क्या होती है? अति प्रिय स्थापना का अर्थ है प्रत्यय द्वारा अपूर्णता, अर्थात किसी ज्ञान क्षेत्र विशेष में पारिभाषिक शब्दों के लिए एक ही निश्चित प्रत्यय रखा जाता है, इसके लिए कोई भी दूसरा पर्याप्त प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। इसका यह अर्थ निकलता है कि विशिष्ट ज्ञान क्षेत्र की अवधारणा विशेष के लिए प्रयुक्त होने वाली विशिष्ट पारिभाषिक शब्दों में कोई स्थान शब्द नहीं लाया जा सकता। जैसे प्रशासनिक क्षेत्र में जारी करना, विधि क्षेत्र में उद्घोषणा, अंतरिक्ष क्षेत्र में इंसेट, सैटेलाइट आदि। यानी कह सकते हैं कि जो पारिभाषिक शब्द होते हैं उन शब्दों के स्थान पर कोई अन्य शब्द या किसी हम दूसरे शब्दों का क्या कर सकते हैं, यूज नहीं कर सकते हैं या दूसरे शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता है। विशिष्ट और नियत अर्थ के संवाहक होते हैं, यानी किसी भी शब्द में जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वह विशिष्ट अर्थों को बताते हैं। ज्ञान विशेष के संदर्भ में एक अवधारणा तथा अर्थ एक संदर्भ में सिद्धांत पर आधारित होते हैं, अर्थात पारिभाषिक शब्द एक ही पारिभाषिक शब्दों को अर्थ व्यक्त करते हैं और यह अर्थ विषय क्षेत्र विशेष के संदर्भ में सुनिश्चित होता है, इसके पर्यायवाची नहीं होते। उल्लेखनीय है कि शब्द अपने सुनिश्चित अर्थों की सीमा अतिक्रमण नहीं करते हैं, जैसे पद पारिभाषिक शब्दों द्वारा लिए, यानी कह सकते हैं कि जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं उनका कोई दूसरा पर्यायवाची शब्द नहीं होता है, उनका एक ही शब्द होता है। जैसे पोस्ट है या पद्य है, प्रतिस्थिति है, शब्द रूप है, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं इनके स्थान पर कोई दूसरे शब्द या मिलते जुलते शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता। दूसरा दूसरा क्या, विषय सापेक्ष होते हैं, यानी जो पारिभाषिक शब्द होते हैं क्या होते हैं भैया, विषय सापेक्ष होते हैं। क्या होगा, विषय सापेक्ष होते हैं। देखिए प्रत्येक विषय के देखो, देखिए क्या है, प्रत्येक विषय के विकास के लिए उसके अनुकूल ऐसी पा, पा, पारिभाषिक शब्दावली के विकास में आवश्यकता पड़ती है जिनमें विचारों का, भावों का पूरी क्षमता के साथ अभिव्यक्त किया जाता है। इसी कारण प्रत्येक तकनीकी शब्द किसी न किसी क्षेत्र विशेष से संबंधित होता है और उसी अपनी तकनीकी अर्थ एवं पारिभाषिक व्यक्त करता है। प्रत्येक तकनीकी और पारिभाषिक शब्द कुछ निश्चित भाव धारणाओं अर्थों को निहित होते हैं। वैसे यह संभव है कि जैसे किसी विषय में पारिभाषिक शब्द दूसरे विषय के भिन्न तकनीकी अर्थों में अभिव्यक्त करें, किंतु यह देखो विषय सापेक्ष का मतलब होता है कि जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वह अलग अलग जो विषय होता है, जैसे एग्रीकल्चर में होगा तो अलग पारिभाषिक शब्द होगा, या विज्ञान के क्षेत्र में होगा तो अलग शब्द होते हैं, राजनीति के क्षेत्र के अलग होते हैं। यानी क्या होता है कि जो, जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं वह विषयों के आधार पर होते हैं और विषयों के आधार पर ही हमें वो देखने को मिलते हैं। अगला क्या, अर्थ सूक्ष्म, सूक्ष्मता होती है, या जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं इनमें अर्थ सूक्ष्मता होती है। देखिए क्या होती है, क्या देखिए सामान्य शब्द की अर्थ व्यक्ति अधिक व्याप होती है, यानी जो सामान्य शब्द होते हैं उनकी जो अर्थ व्यक्ति है अधिक व्या-, व्याप्त है। इनमें मुख्य अर्थ के अतिरिक्त अन्य ग-, गौण अर्थ भी निहित होते हैं। इनका लक्षणा प्रत्येक संभव है, लेकिन जब पारिभाषिक शब्दों को का अर्थ अत्यंत सूक्ष्म, गहन एवं विस्तृत होता है, वह न केवल किसी विषय क्षेत्र के संदर्भ में अर्थ को व्यक्त करते हैं बल्कि अर्थ विशेष के क्षेत्र में, यानी कह सकते हैं कि वह केवल अपने विषय क्षेत्र के ही बारे में बताते हैं, बल्कि वह किसी अन्य विषय क्षेत्र के बारे में जो पारिभाषिक शब्द हैं वह नहीं बताते हैं। इस अगला दुहरायता, दुहरायता देखिए कुछ पारिभाषिक शब्दों में दुहरायता परिव्यक्त होती है, इनका आशय गूढ़ होता है। दुहरायता का तात्पर्य है कि पारिभाषिक शब्दावली में ऐसा अर्थ या आशय छिपा रहता है जो भाषा के वि-, विशेषण से स्पष्ट नहीं हो पाता है, उसे जानने के लिए बावजूद समझा नहीं जाता है। ऐसे शब्द को ज्ञान विशेषण की परंपरा का प्रयोग द्वारा समझा जाता है। पारिभाषिक शब्दों का आशय गूढ़ता के कारण, अ, कह सकते हैं कि बहुत मु-, यानी कह सकते हैं कि जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वो बहुत ज़्यादा गूढ़ होते हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल होते हैं, उनको समझना इतना आसान नहीं है। जो आपके पारिभाषिक शब्द होते हैं वो बहुत ज़्यादा कठिन होते हैं, हार्ड होते हैं, उनका समझना उतना ज़्यादा आसान नहीं होता। अगला क्या होगा, कृत्रिम निर्माण एवं प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व करते हैं, यानी जो करते हैं कि ये कृत्रिम निर्माण करते हैं। क्या होगा कि ये क्या होगा, आप कह सकते हो कृत्रिम निर्माण करते हैं। देखो ज्ञान विज्ञान के विविध क्षेत्रों में नई नई खोजें, आधुनिकता, विकास और नवीन वस्तु, वस्तुओं के निर्माण के कारण इनकी अभिव्यक्ति नवीन विषय निरूपण हुई है। नई अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए उनके अनुरूप नए शब्दों का निर्माण जारी होता है। कहने से तात्पर्य है कि विषय स्थिति और संदर्भ के अनुरूप में शब्दों का निर्माण किया जाता है। अधिकांश पारिभाषिक शब्दों को कृत्रिम ढंग से बनाया जाता है, यानी अधिकांश जो पारिभाषिक शब्द होते हैं उनको कृत्रिम ढंग से बताया जाता है। अर्थ भेदन, यानी जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वह अर्थ भेद यानी अर्थों का भेद बताते हैं, अर्थ क्या है उसके अर्थ को भी बताते हैं। विस्तारशीलता, यानी जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वह अपने शब्दों के द्वारा विस्तार से सारी चीज़ों को समझाने का प्रयास करते हैं, यानी उसमें हमें विस्तारशीलता भी क्या होती है देखने को मिलती है, यानी इसमें करेगी आपकी विस्तारशीलता देखिए। तकनीकी शब्द शैली के के विकास में सहायक होते हैं, यानी जो पारिभाषिक शब्द होते हैं कोई भी तकनीकी की शैली है उसके विकास में क्या होते हैं सहायक होते हैं, यानी जो भी हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं कोई भी तकनीक की शैली है उसमें क्या होते हैं उसके विकास में सहायक होते हैं। प्रयोग में एक रूपता से शैली में मानकीकरण से संभव होते हैं, यानी प्रयोग में अगर क्या एक मान ये जो पारिभाषिक शब्द होते हैं यह मानकीकरण करते हैं, यानी जो भाषा होती है उसको मानक यानी उसको स्टैंडर्ड के अनुसार करते हैं, या भाषा का मानकीकरण करने में जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वो बहुत ज़्यादा लाभ प्रदान करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा रहेगा, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या है, भाषा की प्रकृति और उच्चारण की प्रकृति के अनुकूल होते हैं, यानी क्या होते हैं कि भाषा की प्रकृति क्या है और उच्चारण की प्रकृति क्या है उसके अनुकूल क्या होते हैं कि हमारे जो पारिभाषिक शब्द होते हैं भाषा और उच्चारण की प्रकृति की, के अनुकूल होते हैं। अर्थ रूढ़ता, यानी जो क्या होते हैं जो पारिभाषिक शब्द होते हैं उसमें जो अर्थ होते हैं वो बहुत ज़्यादा रूढ़ होते हैं, गूढ़ होते हैं, उनको समझना इतना ज़्यादा आसान नहीं होता है जो हमारे पारिभाषिक शब्द होते हैं। नेक्स्ट जो आपका रहेगा, नेक्स्ट पर हम चलते हैं और हमारा जो क्वेश्चन रहेगा उस क्वेश्चन को देखिए, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्या रहेगा, एक हमारा नेक्स्ट रहेगा क्या है 8.6। देखिए यहाँ पर क्या रहेगा आपका 8.6, पारिभाषिक शब्दावली की विकास प्रक्रिया क्या है। ठीक है, देखिए पारिभाषिक शब्दावली की विकास प्रक्रिया के दो आयाम हैं। पहला है सहज विकास प्रक्रिया, यानी जो पारिभाषिक शब्दावली है उसका सहज विकास हुआ है। देखिए सबसे पहले पारिभाषिक शब्दावली का निर्माण, प्रयोग एवं विकास की सहज स्थितियों उस भाषा के विशेष बनाती हैं, जिसमें तत्व संबंधी विषय के मौलिक ज्ञान का उद्भव होता है। इसे भाषा के सहज विकास होता है। इसमें प्रकृति विकास भी कहा जाता है। जब कोई सर्जन नवीन नवधारणित से संबंधित मौलिक उद्भावनाओं की प्रस्तुति करता है या नई खोज का आविष्कार करता है, उस दौरान नए शब्द अथवा अभिव्यक्ति की गुणता को नामकरण होता है। इस अवधारणा के नामकरण से ही भाषा में नया शब्द को स्थान मिलता है, जो सहज रूप से शब्द निर्माण की प्रक्रिया में होते हैं। डॉक्टर सूरज भान सिंह ने सब शब्दावली की सहज विकास प्रक्रिया को उद्घाटित करते हुए पारिभाषिक शब्दों को अनुवाद प्रक्रिया के शीर्षक के रूप में लिखा है। पारिभाषिक शब्दों का विकास उन परिस्थितियों में होता है जहां नई अवधारणाओं का जन्म लेने वाला व्यक्ति ही उनका नामकरण करता है। ये नाम तो शब्द लेखों, पुस्तकों और व्याख्यानों के माध्यम से प्रयोक्ताओं तक पहुंचते हैं। कुछ समय बाद वह समाज की प्रयोगशाला में एक प्रकार के का, परिवेक काल से गुजरते हैं। यदि इस दौरान वह प्रचलन में बने रहें तो उन्हें सामाजिक स्वीकृति मिल जाती है। वे भाषा तथा शब्दकोश के अंग बन जाते हैं। जो शब्द और जो शब्द इस दौरान प्रयोग में आ, में अपने आप को जीवित नहीं रख पाते हैं उन शब्दों का क्या होता है, स्वतः लोप हो जाता है। यानी जो पारिभाषिक शब्दावली होती है क्या होती है कि नए नए शब्दों की कोई न कोई खोज करता रहता है और जो शब्द डेली यूज में आ जाते हैं वो पारिभाषिक शब्द हो जाते हैं। अगर उनका यूज नहीं होता है तो वह धीरे धीरे क्या होते हैं, विलुप्त हो जाते हैं। निम्नलिखित आरेख की सहायता से पारिभाषिक शब्दों के सहज विकास की प्रक्रिया को समझा जा सकता है। देखो पारिभाषिक शब्दावली की सहज प्रक्रिया क्या होगा, ज्ञान विशेष ज्ञान विशेष में नई मौलिक संकल्पना का उद्भव हुआ, फिर मौलिक संकल्पना में शाब्दिक अभिव्यंजन नामकरण हुआ, फिर व्यवहारिक प्रयोग हुआ, फिर शब्द को सामाजिक स्वीकृति मिली, फिर पारिभाषिक शब्द का सामान्य रूप में माना, फिर शब्दकोश में उसको स्थान मिल जाता है। यानी इस प्रकार से क्या होता है कि सहज प्रक्रिया से किसी भी जो हमारा जो शब्दावली होती है उसे कह सकते हैं पारिभाषिक शब्द का यूज होता है। नई अवधारणाओं या अभिव्यक्तियों की उद्भावना से ज्ञान के संवर्धन के साथ साथ भाषा का सहजता सरलता से विकास होता है। शब्दावली की सहज विकास की प्रक्रिया के संदर्भ में हाँ, इसमें देते हैं जैसे ग्लक्सतो, प्रस्तागोदोई पारिभाषिक शब्दों का उपयोग किया गया है जो अपने विशिष्ट अर्थों में समाचार पत्रों में विश्व परिभाषित किए जाते हैं। सोवियत संघ के राष्ट्रपति गोर्बाचोव ने इस शब्द का प्रयोग किया। इसमें ग्लैक्सो का अर्थ है कि देखते हैं साम्यवादी व्यवस्था यानी जनता द्वारा उन्मूलन आलोचना। इस प्रकार वाक वाक्या बैजुना पारिभाषिक शब्द है। यानी जो होता है पारिभाषिक शब्दों का क्या होता है, वाक वाका वाका का अर्थ होता है अब अफ्रीका की बारी है, वेजुनला का अर्थ होता है अफ्रीका का एक वाद। यानी जो पारिभाषिक शब्द होते हैं उनका खोज होती है। अगर वह अगर वह डिक्शनरी में आ जाते हैं, लोग उसे यूज करने लग जाते हैं, तो हमारे जो पारिभाषिक शब्द होते हैं वह ये पारिभाषिक शब्द धीरे धीरे कह सकते हैं कि सहज विकास की प्रक्रिया होती है और धीरे धीरे आम बोलचाल की भाषा में आएंगे, उनका प्रयोग हो जाएगा और उनको स्थान मिल जाएगा। लेकिन कुछ पारिभाषिक शब्द ऐसे होते हैं कि उनको स्थान नहीं मिल पाता है, वह धीरे धीरे क्या होते हैं, लुप्त भी हो जाते हैं। दूसरा जो आपका रहेगा नियोजन विकास प्रक्रिया क्या होती है? नियोजित विकास प्रक्रिया, जो भाषा जो भाषा समाज में नई वस्तुओं और अवधारणाओं की उद्भावना करने वाले भाषा समाज को मौलिक ज्ञान और संबंधी शब्दावली को ग्रहण करता है, वह परिभाषिक शब्दों के निर्माण में नियोजन विकास प्रक्रिया को अपनाकर चलता है। सहज शब्द निर्माण प्रक्रिया में जहाँ नई मौलिक अवधारणाओं की उद्भव भावना की शब्दावलियों को जन्म देती, वहीं नियोजिता विकास प्रक्रिया के संदर्भ में अन्य भाषा समाज में गढ़े गए परिभाषिक शब्दों को अपनी भाषा में प्रयुक्त समानार्थी शब्दों का विधान करना पड़ता है। डॉक्टर महेंद्र सिंह राणा का कहना है कि सामयास और नियोजित विकास प्रक्रिया का अभिप्राय है आधार पर स्वभाषा नवीन भाषा के विकास में होता है। यह प्रयास मूलतः भाषा में सामान्य बहसों के के लेकर चलती है। देखो नियोजन की जो प्रक्रिया होती है इसमें देखिए कहाँ गया, देखो यहाँ पर क्या होती है, इसका जो नियोजन की प्रक्रिया देखो यहाँ पर जो होती है नियोजन की प्रक्रिया को यहाँ देखिएगा, ठीक है, यहाँ देखिए नियोजन की प्रक्रिया इसमें होता है। यह प्रयास है कि मूल भाषा स्रोत भाषा के समान सहज अभिव्यक्ति न होकर के एक प्रकार के कृत्रिमता के लिए होता है, क्योंकि यह गृहीता भाषा के सहज और प्राकृतिक विकास प्रक्रिया नहीं होती है। भाषा नवीन रूपों के विकास को सही दिशा देने के लिए इस प्रकार से विकास को नियोजित करना पड़ता है। किसी भी देश विदेश में ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में हुई मौलिक उद्भावना को अन्य भाषा में सहज से ग्रहण करने के कारण उनसे जुड़ते रूपों को अपनी भाषा में शामिल करने के लिए नियोजित प्रक्रिया को अपनाते हैं। नई शब्दावली निर्धारित करनी पड़ती है, इसलिए अंगीकरण, अनुकरण, वर्ण निर्माण से किसी न किसी तरीके से परिभाषिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। उनके कोषों, शब्दावलियाँ, शब्द संग्रह बनाए जाते हैं। इसके बाद उन निर्धारित प्रतिशब्दों का व्यवहारिक धरातल के प्रयोग पर करने का प्रयास किया जाता है ताकि उन्हें सामाजिक स्वीकृति प्रदान की जा सके। स्वाभाविक है कि शब्दावली निर्माण की यह प्रक्रिया सहज तथा प्राकृतिक न होकर के संशयान होती है। देखो परिभाषिक शब्दावली की नियोजन विकास प्रक्रिया कैसे चलती है, तो यहाँ पर जो आपको डायग्राम बनाया गया है इस डायग्राम को आप देख लीजिए। इस डायग्राम से काफ़ी चीज़ों को आपको समझने में मदद मिलेगी। देखो सहज विकास परिभाषिक शब्दावली से साक्षात होता है, फिर होता है प्रत्यय निर्मय प्रक्रिया, फिर शब्द ग्रहण अनु अनुकूलन, शब्द निर्माण अनुवाद, फिर क्या होता है शब्द संग्रह, शब्दकोश में स्थान प्राप्ति, फिर व्यवहारिक प्रयोग होता है, फिर समाज उसे क्या कर देता है स्वीकृति प्रदान करता है। इस प्रकार से कह सकते हैं कि हमारी जो शब्द निर्माण प्रक्रिया, शब्द निर्माण पारिभाषिक शब्दावली की विकास की जो प्रक्रिया होती है इसी प्रकार से चलती है। इसी प्रकार से पारिभाषिक शब्दावली निर्माण की परंपरा अगर देखेंगे तो स्वतंत्रता पूर्व जो शब्दावली के निर्माण में प्रयास किए गए, स्वतंत्रता से पूर्व जो हमारी देश में शब्दावली बनी, यानी जो भारत जब स्वतंत्रता से पूर्व जो शब्दावलियों का प्रयोग किया गया था उसको हम कह सकते हैं विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो हो रहा था। और स्वतंत्रता के पश्चात जो शब्दावलियों के निर्माण में प्रयास किया, स्वतंत्रता के बाद भी भारत में कई प्रकार की शब्दावलियाँ बनी, यानी इसमें कह सकते हैं कि स्वतंत्रता से पूर्व और स्वतंत्रता के बाद किस प्रकार की शब्दावलियाँ बनी हैं, या हिंदुस्तानीवादी विचारधारा है, या इस प्रकार की जो शब्दावलियाँ लोकवादी विचारधारा है, उसमें जिस प्रकार के शब्दों का यूज किया गया है, जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है, इस प्रकार से कह सकते हैं कि जो हमारी पारिभाषिक शब्दावली होती है वह इसी प्रकार की क्या करती है, चलती रहती है। हमारी पारिभाषिक शब्दावली इसी प्रकार की होती है। तो आपका चैप्टर नंबर एट था, इसमें जो मैंने आपको बताया सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे आपके जो क्वेश्चन रहेंगे इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है।